वंदे मातरम, सुप्रभात, नमस्कार, कैसे हैं सभी? आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज से हम टॉपिक की शुरुआत कर रहे हैं। कल हमने लाइव आके आपको सिलेबस डिस्कशन करा दिया था और सिलेबस का पीडीएफ भी आप लोगों को वाइल करा दिया था कि कौन-कौन से टॉपिक्स हम इस बैच में पढ़ने वाले हैं, ताकि किसी को किसी प्रकार का कोई डाउट ना रहे। आज पहली क्लास है तो हमने भी पहली क्लास से ही शुरुआत की है और टॉपिक हमने उठाया है क्लॉक, घड़ी। तो उम्मीद करता हूं भाई सभी जुड़ जाइए, समय से जुड़िएगा। सभी का स्वागत करता हूं, सभी को राम राम, नमस्कार, वंदे मातरम, जय हिंद। कैसे हैं भाई सभी? ठीक दिखाई दे रहा है? ऑडियो वीडियो एकदम क्लियर है? ठीक है बेटा, सामने चल रहा है, एप्लीकेशन पे ठीक चल रहा है, यूट्यूब पे भी ठीक चल रहा है। वंदे मातरम भाई, सभी को नमस्कार, सभी को जय हिंद। अब ठीक है क्वालिटी। तो चलिए हम शुरुआत करेंगे क्लॉक से, घड़ी से। और क्लॉक में, घड़ी में क्या-क्या चीजें हैं जो हमें करनी है। तो क्लॉक चैप्टर में सबसे पहले क्या-क्या टॉपिक्स हम यहां करने वाले हैं। क्लॉक में हम पहले करेंगे एंगुलर डिस्टेंस, कोणीय दूरी, एंगुलर डिस्टेंस, कोणीय दूरी। दूसरा हम यहां करेंगे टाइम का एंगल में बदलना, टाइम का एंगल में कन्वर्जन। और तीसरा एंगल का टाइम में कन्वर्जन, एंगल का टाइम में कन्वर्जन, बदलाव, यानी समय का कोण में बदलना, कि समय को कोण में कैसे बदला जाता है या कोण का समय में बदलाव, बदलना, कन्वर्जन हम यहां देखने वाले हैं। ठीक है बेटा। चौथा हम यहां पे करेंगे mirror and water image of clock, घड़ी की पानी एवं दर्पण में आकृति।
घड़ी की पानी एवं दर्पण में आकृति। पांच हम करेंगे मिसलेनियस क्वेश्चन जो वर्ड प्रॉब्लम होती हैं, और फिर उसके बाद हम करेंगे इनकरेक्ट क्लॉक, त्रुटिपूर्वक घड़ी, इनकरेक्ट क्लॉक, त्रुटिपूर्वक घड़ी, ऐसी घड़ी जो गलत समय दर्शाती है, जो त्रुटि से भरा टाइम दर्शाती है, एररफुल टाइम दर्शाती है। यस या नो बेटा? ठीक है। केवीएस के लिए विवेक आपको वहां सफिशिएंट है और एक्स्ट्रा डिटेल में आपको चीजों को पढ़ना है तो ही आप उस पर जा सकते हैं। सभी को वंदे मातरम भाई, सभी को नमस्कार, सभी को जय हिंद। स्टार्ट करें, क्लियर है भाई सभी को एकदम? चलिए तो चलिए हम शुरुआत कर लेते हैं। भेज दीजिएगा बेटा। सबसे पहले हम बात करते हैं घड़ी में। तो घड़ी का जनरल डिस्कशन एक कर लेते हैं। ये हमारे सामने घड़ी मौजूद है। देखो बेटा, बिल्कुल क्लॉक से समझेंगे, एक एक पॉइंट क्लॉक से समझेंगे। ये हमारे सामने घड़ी मौजूद है, ठीक है बेटा। अब ये घड़ी में अगर मैं दोनों सुइयां बारह पर ले आता हूं, ध्यान से सुनिएगा बेटा, घड़ी में दोनों सुइयां मैं बारह पर ले आता हूं, ये दोनों सुइयां बारह पर हैं। जब ये दोनों सुइयां बारह पर हैं तो इसे बोलते हैं जीरो डिग्री का एंगल। जब दोनों सुइयां बारह पर हैं तो इसे क्या बोलते हैं? जीरो। नोट्स में बनवाऊंगा बेटा, लेकिन अभी लिखना नहीं है, जो लिखने वाली चीज होगी वो मैं बताऊंगा। ये शून्य डिग्री का कोण कहलाता है। बड़ी वाली सुई मिनट की होती है, छोटी वाली सुई घंटे की होती है। अब ये बताओ बेटा, अब ये बताओ, आज क्लास शुरू हो गई बेटा, चैप्टर शुरू हो गया, कोई स्ट्रेटेजी नहीं है। आज क्लास शुरू हो चुकी है, आज से क्लॉक सेशन की हम शुरुआत कर रहे हैं। अब मुझे ये बताओ, ये एंगल कितने डिग्री का बेटा? घड़ी में ये एंगल लमसम, अच्छा एक बात बताओ, चलो एंगल तो ये आप ना जाने, मैं आपसे पूछ रहा हूं अभी जीरो डिग्री का एंगल है, अभी कितने डिग्री का एंगल है बेटा? जीरो डिग्री का। अभी दोनों सुइयों के बीच में जो एंगल है वो जीरो डिग्री का है, मतलब कोई फासला इनके बीच में नहीं है, ठीक है, ये जीरो डिग्री का एंगल है। अगर मिनट की सुई, अगर मिनट की सुई आगे चलती है और एक बज गया, अब कितने डिग्री का एंगल है बेटा? एक बज गया, घंटे और मिनट की सुई के बीच में कितने डिग्री का एंगल है, कौन बताएगा बेटा? ये एक बज गया, घंटे और मिनट की सुई के बीच में कितने डिग्री का एंगल है? जल्दी बताओ बेटा। एक बज गया है, घंटे और मिनट की सुई के बीच में कितने डिग्री का एंगल है? फिर मैं बात करूंगा दो बज गए, फिर मैं बात करूंगा तीन बज गए। अच्छा तीन बजे तो छोटा बच्चा भी बता देगा, तीन बजे के लिए आपको कोई दिक्कत भी नहीं है। तीन बजे मुझे बताइए कितने डिग्री का एंगल है, तो तीन बजे ये एंगल है कितने डिग्री का बेटा? थर्टी डिग्री, तीस डिग्री का। तीन बजे नाइंटी डिग्री का, तीन बजे कितने डिग्री का बेटा? नाइंटी डिग्री का। अब नाइंटी डिग्री यानी तीन वैल्यू नब्बे के बराबर है, यानी तीन घड़ी में जब तीन बजे हैं, जब तीन बजे हैं तो कितने डिग्री का एंगल है? नाइंटी। तो एक बजे कितने डिग्री का एंगल होगा? नाइंटी डिवाइडेड बाई थ्री, तीस डिग्री। ये बात आपको समझ में आ गई बेटा? एक बजे कितने डिग्री का एंगल होगा? तीस डिग्री का एंगल होगा। यस या नो? हाँ या ना में जवाब दीजिएगा बेटा, हाँ या ना में जवाब दीजिएगा। ठीक है, इसका मतलब यह है कि घड़ी में ये जो गैप्स बने हुए हैं ये तीस तीस डिग्री पर मौजूद है। तीस तीस डिग्री का मतलब बारह से एक तीस डिग्री, एक से दो तीस डिग्री, दो से तीन तीस डिग्री, तीन से चार भी तीस डिग्री, चार से पांच भी तीस डिग्री और पांच से छह भी तीस डिग्री। और तीस तीस डिग्री में तीन से डिवाइड क्यों किया बेटा? कॉमन सेंस की बात है, जब तीन बजे नब्बे डिग्री का है तो एक बजे नब्बे डिवाइडेड बाई तीन, ये तो यूनिटरी मेथड है बेटा, कॉमन सी बात है। अगर तीन वैल्यू नब्बे के बराबर है तो एक वैल्यू तीस के बराबर होगा, इसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। नेक्स्ट हम बात करते हैं बेटा बोर्ड पे, अगला आप ध्यान दीजिएगा बेटा, ये तीस तीस डिग्री पर बंटवारा हुआ, एक गैप तीस डिग्री का है, जो नहीं ले सकते हैं आप ये बैच, एक गैप तीस डिग्री का है तो बारह गैप होंगे, बारह गुना तीस तीन सौ साठ, बारह गुना तीस कितने होंगे बेटा? तीन सौ साठ डिग्री। समझ गए? अब ये बताइए बेटा, फिर से देखिए, बारह बजे तो जीरो डिग्री का एंगल बना, तीन बजे, तीन बजे कितने डिग्री का एंगल बना? तीन बजे कितने डिग्री का एंगल बना? नाइंटी डिग्री का। अब मैं एक प्रश्न आपसे पूछता हूं, अब मैं एक प्रश्न आपसे पूछता हूं, हर चीज घड़ी से समझेंगे बेटा, हर एक लॉजिक का तोड़ हम घड़ी से निकालने वाले हैं। ये देखो, छोटी वाली सुई घंटे की होती है, बड़ी वाली सुई मिनट की होती है। बड़ी वाली सुई मिनट की है, मिनट की सुई बारह पर है। मुझे बताइए मिनट की सुई बारह से तीन कितने मिनट में जाएगी? मिनट की सुई बारह से तीन कितने मिनट में जाएगी बताओ बेटा? मिनट की सुई बारह से तीन कितनी मिनट में जाएगी? कमेंट करिए फटाफट। मिनट की सुई बारह से तीन कितने मिनट में जाएगी? बहुत शानदार जवाब आया। आपने कहा सर मिनट की सुई बारह से तीन पंद्रह मिनट में जाएगी। मिनट की सुई बारह से तीन कितनी देर में जाएगी? पंद्रह मिनट। और जो मिनट की सुई है वो बारह से तीन पर पंद्रह मिनट में जाएगी। कितने मिनट में जाएगी? पंद्रह मिनट में। और पंद्रह मिनट में जा रही है तो बारह से तीन एंगल कितना बना रही है? बारह से तीन एंगल कितना बना रही है? ये बारह से तीन कितने डिग्री का एंगल है बेटा? मिनट की सुई बारह से तीन पर, मिनट की सुई बारह से तीन पर पंद्रह मिनट में जा रही है तो बारह से तीन एंगल कितने का होता है बताओ?
बारह से तीन कितने डिग्री का एंगल है? बारह से तीन कितने डिग्री का एंगल है? नाइंटी डिग्री। बहुत शानदार जवाब आया। तो पंद्रह मिनट में नाइंटी डिग्री चलती है तो एक मिनट में कितना चलेगी? नब्बे बटे पंद्रह। अभी कोई लिखेगा नहीं बेटा, ये सब वर्ब वर्ब वर्बल डिस्कशन है। मैं पूरा लिखवाऊंगा, मैं पूरा लिखवाऊंगा, प्रॉपर नोट्स बनवाऊंगा, मैं पूरा लिखवाऊंगा, प्रॉपर नोट्स बनवाऊंगा। तो मिनट की सुई एक मिनट में कितना चलती है बेटा? छह डिग्री। मिनट की सुई एक मिनट में चलती है छह डिग्री। एक बार और, और अब वर्बली हम इसे घड़ी बनाकर ड्रॉ करेंगे। ये हमारे पास चार मुख्य बिंदु हैं, बारह, तीन, छह और नौ। और यहां पर एक, यहां पर दो, यहां पर चार, ये तीस तीस डिग्री पर बटे हुए हैं सारे के सारे। यहां पर सात, यहां पर आठ, यहां पर दस और यहां पर ग्यारह। बेटा एक बात बताओ, दोनों सुइयां बारह पर है तो जीरो डिग्री का एंगल है। मैंने अभी अभी प्रूव किया कि जो मिनट की सुई है, मैंने अभी अभी प्रूव किया कि जो मिनट की सुई है वो एक मिनट में, मिनट की सुई एक मिनट में छह डिग्री चलती है। अब इस बात को मैं दोबारा प्रूव करने जा रहा हूं, तो प्लीज बोर्ड पे ध्यान रखिएगा और प्रॉपर हम इसको नोट्स भी करेंगे। सबसे पहले मैं ये बता दूं आपको कि ये तीस तीस डिग्री का बंटवारा कैसे है। तीस तीस डिग्री का, किसी बच्चे ने पूछा सर क्लियर नहीं हुआ। एक बात बताओ, यहां से यहां तक नब्बे डिग्री है, यहां से यहां तक नब्बे डिग्री है, तो बारह से एक कितना होगा? तीस डिग्री। एक से दो भी कितना होगा? तीस डिग्री। दो से तीन भी कितना होगा? तीस डिग्री। इसका मतलब घड़ी की सुइयों का जो बंटवारा होता है वो कितने कितने डिग्री का होता है बेटा? तीस तीस डिग्री का होता है। तो घड़ी में जो ये आप गैप देख पा रहे हैं ये तीस तीस डिग्री पर बटे हुए हैं। कितने कितने डिग्री पर बटे हुए हैं बेटा? तीस तीस डिग्री पर बटे हुए हैं। इसमें कोई दिक्कत बेटा किसी को? घड़ी में ये जो आप देख पा रहे हैं बंटवारा, ये कितने कितने डिग्री पे है बेटा? तीस तीस डिग्री पे मौजूद है। थर्टी, तीस तीस डिग्री पर मौजूद है। यस या नो, हाँ या ना, समझ गए? उसके बाद ये बात क्लियर हो गई सभी को। तो पूछा था कि तीन से डिवाइड क्यों किया, आपके सामने भाई क्यों किया। फिर मैंने आपसे कहा कि घड़ी में मान लेते हैं बारह बजे हैं, तो दोनों सुइयां बारह पर है। दोनों सुइयां कहां है बेटा? बारह पर। अब आपसे प्रश्न पूछ रहा हूं, बड़ी वाली सुई, मिनट की सुई, मुझे बताओ बेटा, बड़ी वाली सुई, मिनट की सुई बारह से वापस बारह कितनी देर में आएगी? बड़ी वाली सुई, मिनट की सुई बारह से वापस बारह कितनी देर में आएगी? बड़ी वाली जो सुई है, मिनट की जो सुई है, वो बारह से वापस बारह कितनी देर में आएगी? कमेंट करके बताइएगा बेटा, शाबाश।
मिनट की सुई, बड़े वाली सुई 12 से वापस 12 कितनी देर में आएगी? तो जो मिनट वाली सुई है, बड़ी सुई है, वो 12 से वापस 12 पूरा एक घंटे में आएगी, पूरा चक्कर लगाएगी तो वो एक घंटे में आएगी। एक घंटे में कितनी मिनट होती हैं? 60 मिनट, और पूरा चक्कर लगाएगी तो पूरा चक्कर लगाने का मतलब कितना डिग्री चल गई? पूरा चक्कर लगाने का मतलब कितना डिग्री चल गई? पूरा चक्कर लगाने का मतलब 360 डिग्री चल गई। ये इसने पूरा चक्कर लगाया। तो जो मिनट की सुई है, जो मिनट की सुई है वो एक घंटे में पूरा चक्कर लगाएगी, और एक घंटे में पूरा चक्कर लगाएगी तो 360 डिग्री घूम जाएगी। हाँ या ना में जवाब दीजिएगा बेटा, 360 डिग्री घूमेगी। क्लियर है, एकदम स्पष्ट है सभी को। तो जब एक घंटे में 360 चलती है, यानी 60 मिनट में 360 चलती है, तो एक मिनट में कितना चलेगी? 360 बटे साठ, 6 डिग्री। प्रूव कर दिया हमने, प्रूव हो गया बेटा, ये समझ में आ गया, बात प्रूव हो गई। देखो प्रूव करना कोई दिक्कत नहीं है, ये आपको याद भी रखना है। और मैं एक बात कह रहा हूं, अगर आपको समय देखना आता है तो पूरा आपको घड़ी चैप्टर बड़े अच्छे से आ जाएगा। और समय एक एक को आता है, समय एक एक को आता है। हाँ बेटा राहुल राज, सारे चैप्टर कंप्लीट होंगे बैंकिंग के, SSC के, सीजीएल के सभी। मैंने कल कोर्स भी बता दिया था, तो कोर्स देख लेना कौन कौन से चैप्टर मैं करा रहा हूं। तो जो मिनट की सुई है वो एक मिनट में 6 डिग्री चलती है। तो ये मिनट की सुई की बात कर रहे हैं। मिनट की सुई एक मिनट में कितना चलती है बेटा? 6 डिग्री। मिनट की सुई एक मिनट में कितना चलती है? 6 डिग्री। समझ गए बेटा, यस या नो? अब बात करते हैं नेक्स्ट, घंटे की जो सुई है, घंटे की जो सुई है, आवर एंड है, घंटे की जो सुई है वो एक मिनट में आधा चलती है। घंटे की जो सुई है वो एक मिनट में आधा डिग्री का कोण बनाती है। कैसे प्रूव करेंगे? आओ बेटा बोर्ड पे ध्यान दो कैसे प्रूव करेंगे। घंटे की सुई होती है छोटी वाली सुई, घंटे की सुई ये छोटी सुई, छुटकू सुई। ये जो घंटे की सुई अभी 12 पर है, तो मुझे बताओ ये 12 से वापस 12 कितने घंटों में जाएगी? कमेंट करके बताइएगा। घंटे की सुई 12 से वापस 12 कितने घंटों में जाएगी बेटा? कमेंट करके बताइएगा। जो घंटे की सुई है वो 12 से वापस 12 कितने घंटों में जाएगी ये बताइएगा। घंटे की सुई 12 से वापस 12 कितने घंटों में जाएगी ये बताइएगा। समझ गए बेटा? बेटा यूट्यूब पर सारा सारा कंटेंट नहीं होगा ना बेटा। एक बच्चा कह रहा सर हमने पैसे दिए हैं भाई, वेरी गुड बेटा, 12 घंटे में, 12 घंटे में घंटे की सुई पहले घंटे में एक पर आएगी, दूसरे घंटे में दो पर आएगी, तीसरे घंटे में तीन पर आएगी, चौथे में चार पर आएगी, पांचवें में पांच पर आएगी। तो जो घंटे की सुई है, जो घंटे की सुई है, छोटी वाली सुई है, वो हर घंटे एक एक कदम आगे बढ़ती है। पहले घंटे में एक पर, दूसरे में दो पर, तीसरे में तीन पर, चौथे में चार पर, पांचवें में पांच पर, और इस प्रकार इसको लगेंगे बारह घंटे। और बारह घंटे का मतलब कितना होता है? बारह घंटे का मतलब सात सौ बीस मिनट होता है या नहीं होता है? हाँ या ना में जवाब दो। बारह घंटे का मतलब सात सौ बीस मिनट होता है या नहीं होता? ट्वेल्व आवर्स। क्या बारह घंटे का मतलब सात सौ बीस मिनट होगा या नहीं होगा? बिल्कुल होगा ना। वेरी गुड बेटा। तो बारह घंटे का मतलब होता है सात सौ बीस मिनट। तो बारह घंटे में सात सौ बीस मिनट चलती है, बारह घंटे में सात सौ बीस मिनट होता है, तो ये पूरा सर्कल घूमती है तो तीन सौ साठ डिग्री। अरे भाई घंटे की सुई बारह से वापस बारह, बारह घंटे यानी सात सौ बीस मिनट में आएगी, और पूरा चक्कर लगाने का मतलब हो गया तीन सौ साठ डिग्री घूम जाएगी। पूरा चक्कर लगाने का तात्पर्य क्या हुआ? कितने डिग्री घूम गई है बेटा? तीन सौ साठ डिग्री। जब सात सौ बीस मिनट में तीन सौ साठ डिग्री चलती है तो एक मिनट में कितना चलेगी बेटा? तो आप कहेंगे कि सर एक मिनट में चलेगी तीन सौ साठ बटे सात सौ बीस। कईयों को तो यही बात समझ में नहीं आती कि सर क्यों डिवाइड करते हैं। भाई यूनिटरी मेथड है, एक एक नियम है कि दस बॉल की कीमतें सौ रुपए है तो एक बॉल की कीमत सौ बटे दस। समझ में आया बेटा? समझ गए? तो छत्तीस एकम छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, जीरो से जीरो कट गया तो आधा डिग्री आया। Our and सभी को क्लियर है भाई? Our and का कॉन्सेप्ट सबको क्लियर है, कोई तगाजा नहीं बेटा, कोई जल्दबाजी नहीं, बड़े प्यार से प्रेम से चीजों को समझते हुए आगे बढ़ेंगे। कैमरा हिल रहा है क्या? कैमरा बिल्कुल ठीक है बेटा, नहीं हिल रहा? ठीक है, आओ बेटा फिर देखिए जिनको घंटे की सुई का केस नहीं आया। घंटे की सुई होती है बेटा छोटी सुई, ये पहले घंटे में एक पर आती है, दूसरे में दो, तीसरे में तीन, चौथे में चार, पांचवें में पांच, छठे में छह, सातवें में सात, और इस प्रकार से ये पूरा चक्कर लगा तो लेती है, लेकिन पूरा चक्कर लगाने के लिए इसे बारह घंटे लगते हैं, और बारह घंटे में सात सौ बीस मिनट होती है, क्योंकि एक घंटे में साठ मिनट तो बारह घंटे में सात सौ बीस मिनट, और सात सौ बीस मिनट में ये पूरा चक्कर लगाती है, मतलब तीन सौ साठ डिग्री घूम जाती है। तो सात सौ बीस मिनट में तीन सौ साठ, तो एक मिनट में तीन सौ साठ बटे सात सौ बीस, वन बाई टू डिग्री। एकदम क्लियर हो गया बेटा, मैंने फिर से रिपीट कर दिया। फिर एक प्रश्न आपसे पूछता हूं, घंटे की सुई और मिनट की सुई में ये व्यक्ति सब जानते हैं कि मिनट की सुई तेज चलती है। आप जानते हैं घंटे और मिनट की सुई में मिनट की सुई तेज चलती है, लेकिन मिनट की सुई तेज चलती है तो कितना तेज चलती है? मिनट की सुई तेज तो चलती है, लेकिन कितना तेज चलती है? दस गुना, बारह गुना, पंद्रह गुना, बीस गुना? आप ही बताइए बेटा। प्रश्न आएगा कि मिनट की सुई घंटे की सुई से कितना तेज चलती है?
<clears throat> बताओ बेटा जल्दी बताओ बेटा। वो मिसलेनियस में होगा लवेश, जो प्रश्न आया था ना कि एक घड़ी सात सेकंड में सात बार स्ट्राइक करती है, दस बार, छह बार स्ट्राइक करती है, दस बार स्ट्राइक करने के लिए कितना समय लगेगा? मिसलेनियस में हो जाएगा, मिसलेनियस में हो जाएगा इस बार बेटा। वैलिडिटी जितनी थी बच्चे उतनी रखी है, मेरे हाथ में नहीं होता वैलिडिटी बढ़ाना, वो टीम का काम होता है, मैनेजमेंट का होता है। वेरी गुड बेटा, और सबने आंसर दिया बारह गुना, बहुत बढ़िया बेटा, शानदार। बारह गुना तेज चलती है, कैसे चलती है एक बात बताओ बेटा। दो आदमी है, दो आदमी है, तो एक आदमी पार्क का चक्कर लगाने के लिए, एक सर्कुलर पार्क है बेटा ध्यान देना, एक सर्कुलर पार्क है, एक आदमी यहां से यहां वापस आने के लिए एक घंटा लेता है, एक आदमी पूरा चक्कर लगाने के लिए एक घंटा लेता है। मान लो 360 मीटर का चक्कर है तो एक घंटे में 360 मीटर चलता है, और दूसरा आदमी चक्कर लगाने के लिए, दूसरा आदमी चक्कर लगाने के लिए 12 घंटे लेता है, रेंग रेंग कर चलता है कछुए की तरह, तो 360 मीटर चलता है। तो भाई इनके देखिए 12 कितने गुना है, एक व्यक्ति ने वही चक्कर, एक सुई ने वही चक्कर एक घंटे में लगाया, दूसरी सुई ने वही चक्कर 12 घंटे में लगाया। देखो 360 डिग्री चलने के लिए केवल एक घंटा लगा, 360 डिग्री चलने के लिए 12 घंटे लगे। इस पार्क का चक्कर लगाने के लिए एक आदमी ने को केवल एक घंटा लगा, दूसरे आदमी को 12 घंटे लगे। तो इनके बीच में स्पीड का फासला कितने गुना का होगा? 12 गुना का होगा। कितने का होगा बेटा? 12 गुना का होगा, 12 गुना का। तो दोनों के बीच में जो स्पीड में फासला होगा वो 12 गुना का होगा। मतलब यह है कि मिनट की सुई घंटे की सुई से 12 गुना तेज चलती है, या घंटे की सुई मिनट की सुई से 12 गुना स्लो चलती है। भाई दो आदमी है, हमारे पास एक खेत है, एक स्टेडियम है, स्टेडियम में दो आदमी है, एक आदमी उस स्टेडियम का चक्कर लगा के आ गया एक घंटे में, दूसरा आदमी चक्कर लगा के आया बारह घंटे में, सुबह चलना शुरू किया शाम को आया। तो जिसने ज्यादा समय लगाया वो स्लो होगा। तो यहां पे मिनट की सुई घंटे की सुई से तेज चल रही है, घंटे की सुई ने ज्यादा समय लगाया तो घंटे की सुई स्लो चलेगी। तो अगर आपसे यह पूछे कि घंटे की सुई मिनट की सुई से कितने गुना स्लो है, बारह गुना। मिनट की सुई घंटे की सुई से कितने गुना तेज है, बारह गुना। ये क्लियर हो गया बेटा, समझ गए बेटा? यस या नो? एकदम स्पष्ट। मैंने दो तीन बार आपको बता दिया और इससे हमें ये एकदम क्लियर हो गया। जो रेड कलर में मैंने लिखा है वो आपको समझाने में मदद करेगा। ये रेड कलर में लिखा है कि एक घंटे में 360 डिग्री चली, 12 घंटे में 360 डिग्री चली, तो दोनों के बीच में स्पीड का फासला 12 गुना का है।
तो दोनों के बीच में स्पीड का फासला है, लेकिन वो कितने गुना का है बेटा? बारह गुना का। तो हम कहेंगे कि दोनों सुइयों के बीच में फासला है स्पीड का, लेकिन वो फासला बारह गुना का है। क्लियर हो गया? आगे बढ़ गए बेटा। कोई डाउट, रत्ती भर भी, लेश मात्र भी डाउट आपके मन में नहीं होना चाहिए। ठीक है बेटा, आगे चलते हैं। ठीक है, अब एक सुई और होती है, वो सेकंड की सुई, उस पर भी थोड़ी सा प्रकाश डालेंगे। क्या होती है सेकंड की सुई, थोड़ा सा चर्चा करते हैं बेटा सेकंड की सुई के बारे में। सेकंड की जो सुई है, सेकंड की जो सुई है वो एक सेकंड में छह डिग्री चलती है, एक सेकंड में छह डिग्री का एंगल बनाती। कैसे प्रूव करेंगे भाई इस बात को? सेकंड की सुई देखो, इसमें तो मिनट और घंटे की दिखाई दे रही है, ये सबसे थोड़ी सी लंबी भी होती है और अलग से दिखती भी है और हर सेकंड अपनी पोजीशन बदलती है। आप सभी को सेकंड की सुई की पहचान है, आप सभी को सेकंड की सुई की बड़े अच्छे से पहचान है, दिखाई भी दे रही है, टिकटॉक मोमेंट में है ये, हर समय अपनी स्थिति बदलती है। तो ये एक सेकंड में चलती है छह डिग्री, इस बात को हम बेहतर तरीके से कैसे प्रूव करेंगे? देखिए बेटा ध्यान दीजिए, मुझे बताइए सेकंड की सुई पूरा चक्कर कितनी देर में लगाएगी? सेकंड की सुई पूरा चक्कर कितनी देर में लगाएगी? मैं आप लोगों से पूछ रहा हूं कि सेकंड की सुई आपके सामने है, वो पूरा चक्कर कितनी देर में लगाएगी? बताइए बेटा। ये सेकंड की सुई है, अगर सेकंड की सुई को पूरा चक्कर लगाना है तो कितनी देर में लगाएगी? शाबाश, कमेंट करके बताइएगा। सेकंड की सुई पूरा एक चक्कर कितनी देर में लगाएगी? बहुत बढ़िया बेटा, जवाब आ गए। सेकंड की जो सुई है वो पूरा चक्कर लगाने के लिए केवल एक मिनट का समय लेगी, और एक मिनट का मतलब साठ सेकंड लेगी, साठ सेकंड का मतलब तीन सौ साठ डिग्री घूम जाएगी। भाई पूरा चक्कर अपने आप में कितने डिग्री का होता है? तीन सौ साठ। पूरा चक्कर अपने आप में कितने डिग्री का होता है? तीन सौ साठ डिग्री का, है ना बेटा? तो ये साठ, ये सबसे तेज है, ये क्या है? एथलीट है, ये दौड़ती है, सबसे तेज दौड़ती है। तो जिस स्टेडियम का चक्कर लगाने में इसको एक घंटा लगता है साठ मिनट, इसको बारह घंटे लगते हैं सात सौ बीस मिनट, इसको केवल एक मिनट लगती है। ये सबसे तेज दौड़ने वाली सुई है। तो आइए बोर्ड पे ध्यान दीजिएगा, एक मिनट में तीन सौ साठ डिग्री चलती है, यानी साठ सेकंड में तीन सौ साठ डिग्री चलती है। तो एक सेकंड में कितना चलेगी बेटा? एक सेकंड में चलेगी तीन सौ साठ बटे साठ, जिसका मतलब होगा छह डिग्री। तो एक सेकंड में चलती है छह डिग्री। अब मुझे बताइए, मेरा प्रश्न है आप सभी से, देखते हैं कितने जने सही बताते हैं।
मिनट की सुई से तेज सेकंड की सुई चलती है, लेकिन कितने गुना तेज चलती है? सेकंड की सुई मिनट की सुई से कितने गुना तेज चलती है, आप ही बताइए बेटा। सेकंड की सुई मिनट की सुई से कितने गुना तेज चलती है, बताइए। सेकंड की सुई मिनट की सुई से कितने गुना तेज चलती है, जल्दी बताओ बेटा। शाबाश। सेकंड की सुई मिनट की सुई से कितने गुना तेज चलती है, बताओ, आप ही बता दो बेटा। <clears throat> भाई आपके सामने है नजरों के, एकदम स्पष्ट है, एकदम। साठ गुना, साठ गुना, साठ गुना, साठ गुना, एग्री कर रहे हैं भाई सारे, ऐसा ही है? आओ देख लेते हैं एक बार बात हजम हुई या नहीं हुई। एक आदमी को 360 डिग्री चलने के लिए 60 मिनट लगे, दूसरे आदमी को 360 चलने के लिए 60 सेकंड लगे, यानी यानी इसे एक मिनट लगा, इसे 60 मिनट लगे। तो उतनी ही दूरी ये एक मिनट में पार कर रहा है, उतनी ही दूरी को ये 60 मिनट में पार कर रहा है, तो दोनों के बीच में फासला है 60 गुना का। वेरी गुड बेटा, संतुष्ट हो गया मैं आपके जवाब से कि दोनों के जो बीच में फासला है वो 60 गुना का है। तो दोनों के बीच में जो फासला बताया वो 60 गुना का, आपने एकदम सही बताया। दोनों के बीच में बेटा जो फासला है वो 60 गुना का है, 60 टाइम, एकदम सटीक, एकदम बढ़िया बेटा, 60 गुना। ये क्लियर हो गया बेटा समझ को, ठीक है, 60 गुना। फिर एक प्रश्न मेरा आपसे ये है, एक और प्रश्न अभी मेरा आपसे, घंटे की सुई और सेकंड की सुई में सेकंड की सुई तेज चलती है, घंटे की सुई और सेकंड की सुई में सेकंड की सुई तेज चलती है, कितने गुना तेज चलती है ये बताओ बेटा, कितने गुना तेज चलती है ये बताओ। सेकंड की सुई घंटे की सुई से तेज चलती है, कितने गुना तेज चलती है ये कौन बताएगा, जल्दी बताइए। <clears throat> और बताओ बेटा, मैंने हाईलाइट कर दिया है, अब किसी को कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, मैंने सामने चीजें एकदम हाईलाइट कर दी है। वेरी गुड बेटा। आप कहेंगे कि सर तेज तो चलता है, लेकिन कितने गुना, 720 गुना। कैसे पता चला? ऐसे पता चला भाई, एक आदमी 360 मीटर का चक्कर एक मिनट में लगा देता है, वहीं दूसरा आदमी 360 मीटर का चक्कर 720 मिनट में लगाता है। बहुत ज्यादा टाइम लगाता है तो बहुत ज्यादा स्लो चल रहा है, तो ये 720 मिनट आया। एकदम क्लियर है भाई, आगे बढ़ने की इजाजत है? यहां तक सभी को स्पष्ट क्लियर है? <clears throat> कोई दिक्कत बेटा किसी को?
<coughs> कमेंट बेटा सबके रीड कर रहा हूं, जितनी कोशिश हो रही है मैं सभी के कमेंट रीड कर रहा हूं बेटा। ये मत सोचा रहो कि सर हमारे कमेंट रीड नहीं करते, जिसके पॉसिबल होता है, संभावना होती है, कमेंट जरूर रीड करते हैं। ठीक है बेटा, चलिए भाई अभी फास्ट नहीं आदित्य, अभी थोड़ा स्लो। एक बार बच्चों की बैटरी चार्ज हो जाए, कईयों की बैटरी बड़ी लेट गर्म होती है, एक बार आपकी बैटरी गर्म हो जाए, बैटरी गर्म हो जाएगी फिर स्पीड पकड़ लेंगे। अभी एक बार बेसिक सीख रहे हैं आप लोग। तो चलिए मैंने आपको एक नई बात सिखा दी, वो नई बात आप खैर ऑलरेडी जानते भी थे। मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछ रहा हूं, मैं तीन प्रश्न पूछ रहा हूं। सेकंड की सुई, सेकंड हैंड, सेकंड की सुई एक सेकंड लगाती है छह डिग्री चलने में, छह डिग्री एंगल बनाने में। मिनट की सुई, मिनट की जो सुई है, कांटा बोलते हैं बेटा, सुई या कांटा, मिनट की सुई एक मिनट या साठ सेकंड लगाती है, एक मिनट या साठ सेकंड लगाती है छह डिग्री चलने में। लेकिन मेरा आपसे प्रश्न यह है कि जो घंटे की सुई है, वो घंटे की सुई है, वो छह डिग्री चलने में कितने मिनट या सेकंड लगाएगी? बताओ बेटा, घंटे की सुई छह मिनट चलने में कितने मिनट या सेकंड लगाएगी? जल्दी बताइए बेटा, जल्दी बताओ बेटा, शाबाश। ये क्लास कितनी जगह चल रही है बेटा? तीन जगह चल रही है। ये CAREERWILL App पर भी लाइव जा रहा है और यही class R Y R P Rakesh Yadav reader publication पर भी लाइव है और यही class REASONING BY ARUN KUMAR पर भी लाइव है। दो यूट्यूब चैनल पर एक साथ लाइव जा रही है, REASONING BY ARUN KUMAR, R Y R P और CAREERWILL App. बारह घंटे ना भाई ना, मजा खराब कर दिया, कमाल कर दिया पांडे जी, बारह घंटे कैसे आएगा? अरे भाई घंटे की जो सुई है वो एक मिनट में आधा डिग्री चलती है, आधा डिग्री, तो उसे छह डिग्री चलने के लिए बारह मिनट लगेंगे। हाँ या ना में जवाब दो बेटा, छह डिग्री चलने के लिए उसे बारह मिनट लगेंगे। जब एक मिनट में आधा चलती है तो बारह मिनट में बारह का आधा चलेगी। अभी इसमें गलती कर दी काफी लोगों ने, तो पढ़ाया लिखाया सब बेकार कर दिया बेटा, इतनी बारीकी से बताया फिर भी गड़बड़ कर दिया। अरे जब मिनट की सुई एक मिनट में आधा चलती है, दो मिनट में पूरा चलेगी, तो छह डिग्री चलने के लिए उसे बारह मिनट चाहिएंगे, सीधी सी बात है, हाँ या ना? अरे जब एक मिनट में आधा चलती है तो बारह मिनट में बारह का आधा, बारह का आधा छह डिग्री। ये बात क्लियर हुई या फंस गए इसमें? हाँ या ना में जवाब दो बेटा, ये बात क्लियर हुई या नहीं क्लियर हुई? <clears throat> हो गई ना क्लियर, हो गई ना, वेरी गुड। चलिए, तो घंटे की सुई को छह डिग्री चलने के लिए बारह मिनट चाहिए, बारह मिनट का मतलब सात सौ बीस सेकंड चाहिए। अब देखो जो समय का फर्क आ गया ना, उसी से आपको गुणा पता लग गई। ये एक सेकंड, ये साठ सेकंड, तो दोनों के बीच में साठ सेकंड, साठ गुणा का फासला होगा। दोनों के बीच में जो फासला होगा वो कितने गुना का होगा? साठ गुना का। ये एक सेकंड, ये सात सौ बीस सेकंड, इसके इसके बीच में फासला कितने गुना का होगा? सात सौ बीस गुना का होगा। हाँ या ना? ये साठ सेकंड, ये एक मिनट और ये बारह मिनट, ये एक मिनट और ये बारह मिनट, दोनों के बीच में फासला कितने गुना का होगा? बारह गुना का। ये निचोड़ लिख दिया बेटा मैंने लास्ट में कि दोनों तीनों सुइयों के बीच में जो फासला है वो कितना है और कैसे है और किस हिसाब से है। अब मेरे ख्याल से किसी को कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। हाँ या ना में जवाब दो बेटा। सभी क्लियर हैं एकदम? कमेंट किया रो बेटा, समझ आ गई बात एकदम से? कोई दिक्कत किसी को? समझ गए? तो यहां से आपको घड़ी को देखकर ही एक अंदाजा हो रहा है कि इनके बीच में जो फासला है वो कितने गुना का है। और ये प्रश्न एज इट इज आते हैं, ये प्रश्न पेपर में एज इट इज आ जाते हैं कि मिनट की सुई घंटे की सुई से कितने गुना तेज चलती है। तो कोई दिक्कत किसी को होनी नहीं चाहिए। अब आगे आता हूं मैं, अगली बात जो मैं आपको बताता हूं वो हेडिंग डालिए। अच्छा एक प्रश्न और पूछता हूं, अच्छा प्रश्न पूछता हूं। वो प्रश्न ये है, ये आ चुका है बेटा प्रश्न, मिनट की सुई एक मिनट में घंटे की सुई से, घंटे की सुई से, पीछे वाला सब नोट कर लेना बाद में, कितना अधिक चलती है, कितना अधिक चलती है, कितना अधिक चलती है। How much more distance, how much more distance minute hand hand travel over hour hand in one minute. ये प्रश्न आया हुआ है बेटा, और आपने ये पढ़ भी लिया है, लेकिन फिर भी आप इसमें गलती करते हैं। आंसर दीजिएगा बेटा, आंसर दीजिएगा। बारह बटे ग्यारह कह रहे हैं, गलत कह रहे हैं। और बताओ बेटा, बताओ बेटा आंसर दो, इसका क्या होगा?
<clears throat> बताओ शाबाश, आंसर तो बताओ क्या होगा। साढ़े पांच डिग्री कोई कह रहा है, कोई ग्यारह कह रहा है, कोई सात सौ बीस कह रहा है, कोई एक सौ बीस कह रहा है। भाई गलतियां ना करें, बड़ी गलती कर रहे हो आप, गलती ना करें। प्रश्न आ चुका है ये, और प्रश्न आ चुका है तो कैसे आंसर करेंगे इसे हम? देखिएगा बेटा ध्यान से। जो मिनट की सुई है, जो मिनट की सुई है वो एक मिनट में कितना चलती है? छह डिग्री। घंटे की सुई है, घंटे की सुई है वो एक मिनट में कितना चलती है? आधा डिग्री। अरे एक मिनट में छह डिग्री, एक मिनट में चलती है छह डिग्री, दूसरी सुई एक मिनट में चलती है आधा डिग्री। एक आदमी चला छह डिग्री, एक आदमी चला आधा डिग्री। मैं चला छह मीटर, मेरा दोस्त चला आधा मीटर, तो दोनों के बीच में फासला कितना होगा? दोनों के बीच में फासला कितना होगा? कौन ज्यादा तेज चला? मिनट की सुई। बारह गुना नहीं बेटा, बारह गुना नहीं बताना। आहा, मैं बारह गुना की बात ही नहीं कर रहा हूं। मैं पूछ रहा हूं कि एक मिनट में मिनट की सुई घंटे की सुई से कितना तेज चलती है। एक मिनट में एक आदमी चला छह किलोमीटर, दूसरा आदमी उसी मिनट में चला आधा किलोमीटर, तो दोनों के बीच में फासला बना छह माइनस आधा साढ़े पांच किलोमीटर का। और कितनी देर में बना? पर मिनट में बना। पर मिनट में, एक मिनट में साढ़े पांच किलोमीटर का साढ़े पांच डिग्री का फासला आ जाएगा। यही तो पूछ रहा था। तो जो मिनट की सुई है वो घंटे की सुई से साढ़े पांच डिग्री तेज चलती है एक मिनट में, या साढ़े पांच डिग्री अधिक फासला तय करती है एक मिनट में। ये समझ में आया बेटा? एक मिनट में साढ़े पांच डिग्री अधिक चलेगी, साढ़े पांच डिग्री अधिक फासला तय करेगी। ये बात सबको क्लियर है? क्लियर हो गया? तो जो आप बारह कह रहे थे, ग्यारह बटे दो, ग्यारह बटे दो ठीक है, साढ़े पांच हो गया, वो ठीक है। बारह बटे ग्यारह गलत कह रहे थे, बारह बटे ग्यारह जो है वो गलत कह रहे थे। तो कितना अधिक चलना और कितने गुना, दोनों में फर्क क्लियर है। आप गलती करेंगे कि कितना अधिक तेज चलती है और कितने गुना तेज चलती है, ये दोनों अलग अलग बातें हैं। समझ गए बेटा? ठीक है। और अब मेरा प्रश्न आपसे यह है, मिनट की सुई एक घंटे में, एक घंटे में बताओ बेटा, मिनट की सुई एक घंटे में, अब बताओ इसका आंसर क्या होगा इन वन आवर। अब बताना बेटा इसका आंसर क्या होगा, अब बताओ इसका आंसर क्या होगा। वो तो एक मिनट में तो साढ़े पांच डिग्री चल रही है, एक घंटे में कितना चलेगी ये पूछ ले तो। लगाएंगे बेटा दुबे जी, लगाएंगे मैराथन। जल्दी बताओ बेटा। हाँ बेटा बैंक की REASONING हो जाएगी, जल्दी बताओ बेटा, इस चैप्टर से कितने प्रश्न आते हैं? डिपेंड करता है बेटा, अलग-अलग एग्जाम में अलग-अलग प्रश्न आते हैं। यूपीएससी की बात करें आप, दो प्रश्न भी आ जाते हैं इसमें। यूपीएसआई की बात करें, एक से दो प्रश्न इसमें आ जाएंगे। आपके सीजीएल में एक एक प्रश्न आ सकता है, सीएचएसएल में प्रश्न आए हुए हैं। तो ऐसा कुछ है नहीं ना, बैंकिंग में आपको ये करना नहीं है, बैंकिंग में आपको ये करना नहीं है। वेरी गुड बेटा, जिन्होंने 330 डिग्री कहा एकदम सही। जब आपको पता है एक चलता है 6 डिग्री, एक चलता है आधा डिग्री, तो दोनों के बीच में फासला हो जाता है 5.5 डिग्री का। लेकिन 5.5 डिग्री का फासला एक मिनट में होता है। कितने मिनट में? तो मिनट की सुई घंटे की सुई से 5.5 डिग्री ज्यादा चलती है एक मिनट में, एक मिनट में। तो एक बात बताओ बेटा, जब एक मिनट में 5.5 डिग्री ज्यादा चल रही है, एक मिनट में कितना डिग्री ज्यादा चल रही है? 5.5 डिग्री ज्यादा। तो आपसे कितने मिनट में पूछ रहा हूं? 60 मिनट, क्योंकि एक घंटे का मतलब ही 60 मिनट होता है। तो 60 मिनट में चलेगी, 60 गुना 5.5 डिग्री, तो ये आएगा 330 डिग्री, ये आएगा 330 डिग्री, ये आएगा 330 डिग्री। यस या नो बेटा, ये क्लियर है आपको? 330 डिग्री का कॉन्सेप्ट क्लियर है, कैसे हुआ समझ गए? ठीक है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट आगे चलते हैं। नेक्स्ट हेडिंग डालिए, to find the angular distance, कोणीय दूरी ज्ञात करना। नेक्स्ट हेडिंग है to find the angular distance, कोणीय दूरी ज्ञात करना, कोणीय दूरी ज्ञात करना, to find the angular distance, कोणीय दूरी ज्ञात करना। क्या होता है एंगुलर डिस्टेंस? समय का एंगल में कन्वर्जन एंगुलर डिस्टेंस कहलाता है। कोणीय दूरी क्या होता है बेटा? एंगुलर डिस्टेंस क्या होता है? टाइम का एंगल में कन्वर्जन एंगुलर डिस्टेंस कहलाता है। समझ गए? कोणीय दूरी ज्ञात करना। नोट बाद में करना बेटा, नोट बाद में कर लेना, वीडियो आपके पास रहेगा। क्वेश्चन देखिएगा, कैलकुलेट, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिख रहा हूं, the angular distance, distance covered by minute hand, calculate the angular distance covered by minute hand from 210 to 232.
दो दस से दो बत्तीस तक मिनट की सुई द्वारा सुई द्वारा तय की गई तय की गई कोणीय दूरी ज्ञात कीजिए, कोणीय दूरी ज्ञात कीजिए। अब बताओ क्या होगा इसका आंसर। बड़ा आसान है बेटा, बहुत आसान है, बहुत स्पष्ट है, कोई दिक्कत किसी को? <clears throat> जल्दी बताओ बेटा, शाबाश। 132 डिग्री कह रहे हैं, 132, क्या एग्री कर रहे हैं भाई सारे के सारे? 132, 132 डिग्री कह रहे हैं। ज्यादातर बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं 132 डिग्री, 132 डिग्री कह रहे हैं भाई। चलो देख लेते हैं बेटा आपको कि वास्तव में सही है या गलत। 2:10 से 2:32 तक, जब हम 2:10 से 2:32 की बात करेंगे बेटा तो सबसे पहले टाइम इंटरवल निकालो कि 2:10 से 2:32 तक कितना टाइम होता है। तो आप कहेंगे सर ये 22 मिनट होती है। कितने मिनट होती है बेटा? 22 मिनट, 22 मिनट। और जो मिनट की सुई है, जो मिनट की सुई है वो एक मिनट में कितना चलती है? 6 डिग्री। तो 22 मिनट में कितना चलेगी? 132 डिग्री। ये चीजें किसी को कोई डाउट बेटा, कोई दिक्कत बेटा? 132 डिग्री, अरे भाई एक मिनट में 6 डिग्री चलेगी तो 22 मिनट में 132 डिग्री चलेगी। लेकिन जहां डाउट आना है वो प्रश्न आगे आ रहा है, वहां आपको डाउट आएगा, वो प्रश्न आ चुका है डी ट्रिपल एस बी में, वो भी मैं प्रश्न अभी डिस्कस करने वाला हूं। ये क्लियर हो गया बेटा, समझ गए? तो ये बात आप बड़े अच्छे से जानते हैं कि एक मिनट में 6 डिग्री चलती है तो 22 मिनट में चलेगी 132 डिग्री, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जहां आप गलती तय करते हैं वो ये है, अब मैं इसी में परिवर्तन कर रहा हूं, ये रहा, अरे रुक जा, ये आ चुका है बेटा 2 hours and 10 minutes, 2 hours and 10 minutes. Question ये हिंदी में क्या था? हिंदी में क्वेश्चन क्या था?
दो घंटे, अगला प्रश्न, दो घंटे दस मिनट में मिनट की सुई द्वारा तय की गई कोणीय दूरी ज्ञात कीजिए। एक ऑप्शन है साठ डिग्री, दूसरा ऑप्शन है <clears throat> सात सौ अस्सी डिग्री, तीसरा ऑप्शन है सात सौ बीस डिग्री और चौथा ऑप्शन है चार सौ चालीस डिग्री। ऑप्शन भी मैंने आपको दिए हैं बेटा, मैंने ऑप्शन भी आपको दिए हैं, मैंने इसी में परिवर्तन किया और मैं इसी में से आपसे पूछना चाहता हूं। चलिए बेटा, सात सौ अस्सी देंगे या साठ देंगे? अब आप ही देखिएगा बेटा, कमेंट आप लोगों के सामने है। कुछ सात सौ अस्सी की तरफ जा रहे होंगे तो कुछ साठ की तरफ जा रहे होंगे, तो फर्क है बात में, है भाई। कुछ सात सौ अस्सी की तरफ जा रहे होंगे तो कुछ साठ की तरफ जा रहे होंगे, और ऐसे तो फर्क गलत हो सकता है, है भाई, हो सकता नहीं हो सकता, ऐसे तो सवाल गलत हो जाएगा। ज्यादातर बच्चे सात सौ अस्सी के फेवर में हैं, सात सौ बीस तो हो ही नहीं सकता ना बेटा। ये देखो बेटा, अब सात सौ अस्सी डिग्री हमारे दिमाग में आता है, सर एक बात बताओ, सात सौ अस्सी डिग्री का भी कोई एंगल होता है? एंगल तो साठ डिग्री पे खत्म हो जाता है, तो एंगल आंसर तो साठ होना चाहिए। और मुझे खुशी है कि ज्यादातर बच्चों ने जो आंसर दिया वो सात सौ अस्सी डिग्री आंसर दिया और एकदम सटीक आंसर दिया। सात सौ अस्सी डिग्री बिल्कुल परफेक्ट फर्स्ट क्लास आपने आंसर दिया। आइए देख लेते हैं कैसे। भाई हमें दिया गया है दो घंटे दस मिनट, दो घंटे दस मिनट में टोटल होते हैं एक सौ तीस मिनट, जानते हैं एक सौ तीस मिनट होते हैं भाई। ये हो गए एक सौ बीस और दस तीस, एक मिनट में चलती है छह डिग्री तो एक सौ तीस मिनट में चलेगी सात सौ अस्सी डिग्री। अब दो घंटे दस मिनट में आप ऐसे भी समझ सकते थे कि एक घंटे में पूरा चक्कर लगाएगी, एक घंटे में पूरा चक्कर लगाएगी तीन सौ साठ, फिर दूसरे घंटे में पूरा चक्कर लगाएगी मिनट की सुई फिर से तीन सौ साठ, और एक मिनट में छह चलती है, दस मिनट में साठ डिग्री चलेगी तो साठ डिग्री और जोड़ देंगे तो आंसर कितना आ गया सात सौ अस्सी डिग्री। तो इसका आंसर सात सौ अस्सी होगा। एंगुलर डिस्टेंस तो बेटा दस हजार डिग्री भी हो सकता है, एंगल तीन सौ साठ से बड़ा नहीं होता, ये बात हम मानते हैं बेटा, लेकिन बात कर रहे हैं हम एंगुलर डिस्टेंस, तो कोणीय दूरी एक अलग चीज होती है। <clears throat> कोणीय दूरी का होना वो एक अलग व्याख्या होती है, एंगुलर डिस्टेंस अलग होता है। लेकिन साठ आंसर भी हो सकता था, इसका आंसर साठ भी हो सकता था, तो हमने कुछ नहीं किया बेटा। क्या किया हमने इसमें, हमने दो घंटे दस मिनट में मिनट बना ली एक सौ तीस मिनट। मिनट की सुई एक मिनट में चलती है छह डिग्री, एक सौ तीस मिनट में चलेगी एक सौ साठ, सात सौ अस्सी डिग्री।
लेकिन प्रश्न में बदलाव करता हूं, लेकिन मैं प्रश्न में चेंज करता हूं, बदलाव करता हूं, और ये चेंज ये है, मैं आपसे प्रश्न पूछता हूं, दो घंटे दस मिनट में मिनट की सुई पिछली पोजीशन के रिस्पेक्ट में कितने डिग्री का कोण बनाएगी? दो घंटे दस मिनट में मिनट की सुई पिछली पोजीशन के रिस्पेक्ट में कितने डिग्री का कोण बनाएगी? दो घंटे दस मिनट में मिनट की सुई पिछली पोजीशन के रिस्पेक्ट में कितने डिग्री का कोण बनाएगी? Calculate the angle covered by minute hand in two hours and ten minute with respect to its previous position, with respect to its previous position. दो घंटे दस मिनट में मिनट की सुई पिछली पोजीशन के रिस्पेक्ट में कितने डिग्री का कोण बनाएगी? अब आपका आंसर साठ होगा, अब आपका आंसर साठ होगा। शानदार बेटा, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, अब तसल्ली होगी, बिल्कुल सही बताया। ये देखो बेटा, दोनों बातों को समझना। दो घंटे दस मिनट का मतलब मैंने कहा दो घंटे दस मिनट, दो घंटे दस मिनट में जो कोणीय दूरी आया, एंगुलर डिस्टेंस आया, समय का एंगल में बदलना, वो मैंने कहा वो सात सौ अस्सी डिग्री आएगा। कैसे आएगा? सुई यहां है मान लो, एक घंटे में लगाया तीन सौ साठ, फिर दूसरे घंटे में लगाया तीन सौ साठ, तीन सौ साठ और तीन सौ साठ सात सौ बीस, फिर दस मिनट और चली गई, दस मिनट का मतलब साठ डिग्री, सात सौ बीस और साठ सात सौ अस्सी हो गया। लेकिन अगर मिनट की सुई ये है, यहां है मिनट की सुई, और ये पिछली पोजीशन इसकी यही है, अब ये दो घंटे दस मिनट में कितना चलेगी? दो घंटे दस मिनट में पूरा चक्कर लगाएगी बारह, फिर अगले घंटे में पूरा चक्कर लगाएगी बारह, और ये दो पर पहुंचेगी बस। तो पिछली पोजीशन के रेस्पेक्ट में कितना डिग्री, तो यहां पे हम डिस्प्लेसमेंट बताते हैं, विस्थापन बताते हैं। फिजिक्स में जो पढ़ाते हैं ना कि प्रीवियस पोजीशन और न्यू पोजीशन के बीच में जो डिफरेंस आया, जो चेंज आया, तो यहां पर हम डिस्प्लेसमेंट की बात करेंगे, तो आंसर आएगा साठ डिग्री। हाँ या ना में जवाब दीजिएगा, साठ डिग्री क्लियर है या नहीं है? सिक्सटी डिग्री। तो ये भी आपको फर्क पता होना चाहिए कि आपसे क्या पूछ रहा है, कैसे पूछ रहा है। तो आंसर होगा सिक्सटी डिग्री। एंगुलर डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर बेटा, एकदम बढ़िया। लेकिन गलती आप आवर एंड में ज्यादा करते हैं, आवर एंड में ज्यादा करते हैं। कैसे करते हैं ये देखो। अब मैं अगला क्वेश्चन दे रहा हूं, अगला क्वेश्चन लिखो बेटा, अगला क्वेश्चन लिखिएगा, अगला क्वेश्चन लिखिए बेटा। अब जिसने ये सही आंसर दिया तो मैं समझ जाऊंगा कॉन्सेप्ट को एकदम स्पष्ट रूप से समझ गए हैं।
Calculate the angular distance covered by hour end from <clears throat> 9:36 AM to 2:28 PM. 9:36 AM, AM होता है सुबह का टाइम, अपराह्न पूर्वाह्न आप जानते हैं। 9:36 AM से 2:28 PM तक, तक घंटे की सुई नहीं बेटा, मिनट की सुई नहीं, घंटे की सुई, <clears throat> घंटे की सुई द्वारा calculate the hour distance covered by hour end. अब की बार मिनट एंड नहीं पूछ रहा मैं, आवर एंड पूछ रहा हूं। Hour end from 9:36 to 2:28। देखते हैं कितने जने आंसर देंगे, और इसको करने के दो तीन तरीके हैं, ठीक है ना बेटा? चलो बताओ, शाबाश। Calculate the angular distance covered by hour end. बेटा <clears throat> जो पिछला क्वेश्चन कह रहे हैं ना एक आधा बच्चा कि सर क्लियर नहीं हुआ, पिछले क्वेश्चन में मैंने कहा था पूरा चक्कर लगाना एक अलग बात होती है और पिछली पोजीशन के रिस्पेक्ट में कितना चला वो एक अलग बात होती है। जिनको पिछला कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आया वो बोर्ड पर ध्यान दे, बाकी इसका आंसर दें। पिछला कॉन्सेप्ट ये था बेटा, ये देखो, अगर यहां है मिनट की सुई तो मिनट की सुई दो घंटे दस मिनट में क्या करेगी? मिनट की सुई दो घंटे एक घंटे में पूरा चक्कर लगाएगी, तो एक घंटे में पूरा चक्कर लगाएगी 360, फिर अगले घंटे में पूरा चक्कर लगाएगी, यहीं पहुंच जाएगी 360, और 10 मिनट में यहां पहुंच जाएगी, 10 मिनट में यहां, 10 मिनट में यहां से यहां, और ये होता है 60 डिग्री। तो 360 और 360 और 60, तो ये हो गया 780 डिग्री। तो ये तो पहले वाले का था, लेकिन दूसरे वाले का आंसर 60 कैसे था? दूसरा वाला प्रश्न ये था कि ये उसकी पिछली पोजीशन है, इस पिछली पोजीशन से इसने एक चक्कर लगाया, फिर दूसरा चक्कर लगाया, फिर आगे बढ़कर यहां पहुंच गई, तो पिछली पोजीशन के रिस्पेक्ट में कितना चली है? तो पिछली पोजीशन के रिस्पेक्ट में 60 डिग्री चली है। तो 60 डिग्री में डिस्प्लेसमेंट माना जाता है, विस्थापन माना जाता है कि पिछली पोजीशन के रिस्पेक्ट में कितना मूव किया है, कितना चला है। तो इसलिए मैंने फर्क बता दिया कि 60 में और इसमें क्या फर्क था। चलिए ये चीज तो आपको क्लियर हो गई। अब बढ़ चलते हैं आगे। आगे जब हम बढ़ते हैं तो ये घंटे की सुई का है 9:36 से 2:28।
तो इसका जो आंसर आएगा बेटा, और मुझे खुशी है ज्यादातर बच्चे कह रहे हो 146 डिग्री, बहुत शानदार जवाब है, 146 डिग्री, 146 डिग्री करेक्ट आंसर है 146, एकदम सही बताया बेटा आपने। करेक्ट आंसर इज 146 डिग्री, 146 डिग्री, ये यहां पे बिल्कुल करेक्ट आंसर मौजूद है, 146 डिग्री। कैसे आया? तीन तरीके हैं, वैसे तो ये वर्बली होना है, वैसे तो आपको ये वर्बली करना है। कैसे करना है ये देखो बेटा, सबसे पहले मुझे ये बताओ, <clears throat> सबसे पहले मुझे ये बताओ, पहले मुझे ये बताओ कि डिफरेंस आपको क्लियर समझ में आया? देखो बेटा, सबसे पहला मैं फिर रिपीट करता हूं, आवाज नहीं आता, उस कॉर्नर में आवाज की दिक्कत है। 9:36 से 2:28 तक 4 घंटे 52 मिनट होते हैं, ये बात आपको क्लियर है? 9:36 से दस नौ दो अट्ठाईस तक 4 घंटे 52 मिनट होते हैं, ये बात आपको क्लियर है या नहीं? आप कहेंगे, बताइए क्या कहेंगे इसके बारे में, ये बात आपको क्लियर है या नहीं है? अब आ गई बेटा वॉइस, अब वॉइस आ गई है, ठीक है। <clears throat> कैसे हुआ देखो, <clears throat> सुबह का 9:36 है और मैं दोपहर का 2:36 ले लूं तो, तो क्या हो गया, 9:36 से 10:36, 11:36, 12:36, 1:36, 2:36। राउंड ऑफ कैलकुलेशन लूं तो राउंड ऑफ कैलकुलेशन कैसे बनेगा बेटा कि सुबह 9:36 से दोपहर दो, 2:36 तक 5 घंटे होते हैं, होते नहीं होते? सेम टाइम ले लिया मैंने 36 से 36, लेकिन बेटा अपने को क्या लेना है, 36 नहीं लेना, 28 लेना है। हमने 8 मिनट ज्यादा ले ली तो इसमें से 8 मिनट लेस कर दो। अगर आप इसमें से 8 मिनट कम कर देंगे तो 4 घंटे 52 मिनट का टाइम इंटरवल आएगा। इसे कहा जाता है टाइम इंटरवल निकालना, समय का अंतराल निकालना। इसे क्या कहा जाता है बेटा? कैलकुलेशन ऑफ टाइम इंटरवल, समय का अंतराल निकालना यह कहलाता है।
कैलकुलेशन ऑफ टाइम इंटरवल। अब हो गया। अब मैं तीन तरीके बता रहा हूं, लेंदी से लेके शॉर्ट तरीका सीधा। आप जानते हैं बेटा, आप जानते हैं घंटे की सुई एक घंटे में कितना चलती है, कमेंट करके बताइए। जो घंटे की सुई है ना बेटा, जो घंटे की सुई है वो एक मिनट में चलती है आधा, लेकिन एक मिनट में आधा चलती है तो साठ मिनट में कितना चलेगी? साठ का आधा, और साठ का आधा कितना होता है? तीस डिग्री। इसका मतलब क्या है कि एक घंटे में कितना चलती है? तीस डिग्री। ये बात सबको क्लियर है? तो घंटे की सुई एक घंटे में तीस चलती है। घंटे की सुई एक घंटे में कैसे चलती है बेटा? तीस। यस या नो जवाब दो बेटा। जो घंटे की सुई है वो एक घंटे में तीस डिग्री चलती है। घंटे की सुई एक घंटे में तीस डिग्री चलती है। क्लियर हो गया? बस बात हो गया। जब घंटे की सुई एक घंटे में तीस चलती है तो चार घंटे में कितना चलेगी? चार गुना तीस एक सौ बीस, प्लस मिनटों का चलती है आधा, एक मिनट में आधा चलती है तो बावन मिनट में बावन का आधा, बावन का आधा छब्बीस डिग्री, कितना हो गया? वन फोर्टी सिक्स डिग्री। या दूसरा तरीका क्या था, इस सब के मिनट बना लेते फिर आधा करते। दूसरा तरीका यह था कि इन सब के मिनट बना लेते फिर आधा कर लेते। समझ गए बेटा? तो दूसरा तरीका यह था कि इन सब के मिनट बना लेते और उसका हम कर लेते आधा। यस या नो बेटा, सबको क्लियर है? <clears throat> ठीक है ये बात। लेकिन हमें ऐसे भी नहीं करना, हमें करना है वर्बली। तो देखते हैं कितने जने वर्बली करेंगे, वर्बली कितने जने करेंगे। देखो नौ छत्तीस से दस छत्तीस, ग्यारह छत्तीस, वर्बली करने का तरीका यह था जो हाथ से आप कर लेते थे। आप बेटा राउंड ऑफ कैलकुलेशन करते, सुबह नौ छत्तीस से दो छत्तीस पर चले जाते पीएम, पांच घंटे हो गए। पांच घंटे का मतलब कितना हो गया? पांच गुना तीस डेढ़ सौ डिग्री हो गया, पांच गुना तीस डेढ़ सौ डिग्री हो गया। लेकिन अपने को छत्तीस नहीं लेना था, अपने को अट्ठाईस लेना था, यानी आठ मिनट कम लेनी है। यानी आठ मिनट कम लेनी है तो आठ मिनट का मतलब चार डिग्री कम लेना है। भाई एक मिनट का मतलब आधा, तो आठ मिनट का मतलब आठ का आधा। एक मिनट का मतलब आठ, आठ मिनट का मतलब आठ का आधा चार। एक सौ पचास में से चार घटाएंगे एक सौ चालीस डिग्री। ये काम आपको वर्बली कर लेना था। हो गया बेटा ये काम? यस या नो? <clears throat> क्लियर है? यस या नो क्लियर है? एक सौ चालीस, हाँ या ना में जवाब दीजिए बेटा फटाफट फटाफट फटाफट। एक सौ छियालीस। दूसरी बात समझ नहीं आया फिर से बताइए बेटा, कॉमन सेंस की बात है, थोड़ा बुद्धि का इस्तेमाल किया करो। और सुबह सवेरे नाश्ता करके, पूजा पाठ करके, योगा करके, नहा धो के तब आया करो पढ़ने। कई तो क्या रजाई उसमें कमरे में पड़े हैं, एसी चल रहा है कमरे में पड़े हैं, या बाहर कूलर चल रहा है वहां बैठे हैं, या बाहर पंखा चला के बैठे हैं, ना नहाए हैं ना धोए हैं ना ब्रश किया, जस्ट उठे हैं और आधी आंखें खुली और फिर कह रहे हैं सर समझ नहीं आया फिर से बताइए। अरे भाई चाहे हमारी क्लास सात बजे हो, सात बजे मुखर्जी नगर क्लास होती थी, पौना घंटा घर से जाने में लगता था।
तब भी हम यहाँ नहा धो के रेडी होके जाते थे और रात साढ़े नौ बजे तक लगातार पढ़ाते थे। और फिर तुम पूछते हो सर इतनी एनर्जी कहाँ से आती है? एनर्जी हर व्यक्ति के अंदर है, मेरे में भी है, आप में भी है, सभी में है। और उस एनर्जी को पहचानने की जरूरत है और वो कुंडलिनी जागरण करना होगा। अपने शरीर की ऊर्जा को भी जागृत कीजिए और बुद्धि की ऊर्जा को भी जागृत कीजिए। शरीर की ऊर्जा भी जागृत होनी चाहिए, बुद्धि की ऊर्जा भी जागृत होनी चाहिए, तभी आप सिलेक्शन ले पाएंगे। या तो आपका मस्तिष्क काम कर रहा है तो शरीर आपकी मदद नहीं करता, या शरीर बहुत बेहतर चुस्त है तो मस्तिष्क आपकी मदद नहीं करता। दोनों के बीच में तालमेल बिठाइए, समागम बिठाइए, तभी ये चीज संभव, आप सिलेक्शन ले पाएंगे। मात्र पढ़ने पढ़ने से सिलेक्शन नहीं होता। कई बच्चे ऐसे हैं मेरे पास एग्जाम्पल देते हैं, मैसेज भी करते हैं, सर मैं तो बारह घंटे पढ़ता हूं और मैं एक डेढ़ साल दो साल से लगातार पढ़ रहा हूं, फिर भी मेरा सिलेक्शन नहीं होता, मैं कुछ एक नंबर से रह जाता हूं, क्या करना चाहिए, मार्गदर्शन करो। तो भाई हर चीज को लाइफ में बैलेंस लेके चलना पड़ेगा। <clears throat> मनोरंजन की भी आवश्यकता है, इसे इसे क्रियात्मक कार्यों की भी आवश्यकता है, इसे पढ़ाई की भी आवश्यकता है, सीखना भी है, सब चीजें करनी पड़ेंगी। तो भाई केवल आप ये सोचें कि खाने पीने से या मैं केवल पढ़ाई ही कर लूं तो मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, भाई खान पान का भी ध्यान रखना पड़ेगा <clears throat> और शरीर में जो है वो एक्सरसाइज भी करनी पड़ेगी, मेहनत भी करनी पड़ेगी, हर काम बैलेंस तरीके से लेके चले। अच्छा एक बात बताओ, इससे मिनट की सुई का कैसे निकालेंगे? घंटे की सुई का 146 डिग्री आया, मिनट की सुई का कितना आता? यही काम मिनट की सुई का होता तो कितना आता? देखो एक तरीका बताऊंगा बहुत बढ़िया। आपने घंटे की सुई का 146 निकाला, मिनट की सुई का कैसे निकालते हैं? <clears throat> Answer दो बेटा, क्या आएगा? एंगुलर डिस्टेंस आप मिनट की सुई का निकालते हो तो कितना निकालते हो और कैसे आएगा? नौकरी लगी हुई है फिर भी पढ़ता हूं, बहुत बहुत आशीर्वाद बेटा, खूब तरक्की करो आप। ठीक है बेटा घनिष्ठ, और मैं चाहता हूं और बेहतर करो आप, CAREERWILL पे आपने बैच ले लिया, और बेहतर करें अब आप। जल्दी बताओ बेटा, शाबाश। सत्रह सौ बावन कह रहे हैं, सोलह सौ छप्पन कह रहे हैं, तेरह सौ बावन कह रहे हैं, है भाई? जल्दी बताओ बेटा, शाबाश। कैसे बताएंगे, किस प्रकार से आप कर रहे हैं, जल्दी बताओ, शाबाश। तीन सौ चौंतीस, तीन सौ छत्तीस, तीन सौ छप्पन डिग्री क्या करेंगे?
देखो जब कॉमन सेंस की बात है कि ये घंटे की सुई है, अगर ये घंटे की सुई है और मिनट की सुई इससे 12 गुना तेज चलती है, मिनट की सुई इससे 12 गुना तेज चलती है, तो सीधा 12 से गुणा कर दो, 146 गुना 12, कैलकुलेट करने की क्या जरूरत है, बारह छीक बहत्तर, सात, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस और सात पचपन, पांच, बारह एकम बारह और पांच सत्रह, तो सत्रह सौ बावन डिग्री आ जाएगा। ऐसे ही किया था या शुरू से कैलकुलेट किया था? ऐसे ही किया था या शुरू से किया था? जल्दी बताओ बेटा, आप लोगों ने ऐसे ही किया या शुरू से कैलकुलेट किया? जल्दी बताओ बेटा। या तो आप टोटल कैलकुलेट कर लो, जो टोटल आता है ना चार घंटे बावन मिनट का, तो फिर उसको छह से गुणा कर दो सारे मिनट बना के, या सीधा आप ऐसे कर लो। यस या नो? चीजें आपस में रिलेटेड हैं, चीजें आपस में क्या है बेटा? रिलेटेड हैं। ठीक है, क्लियर हो गया, समझ गए? चलिए ठीक है बेटा, नहीं आता तो सीख जाएंगे, इसमें क्या है, आपकी बुद्धि में नहीं घुसा तो उसमें मैं कुछ नहीं कर सकता ना भाई। कोई आदमी को लगा कि सर ये चैप्टर आपकी बुद्धि में नहीं घुसा तो आपको जज हो गया, नहीं आता, ठीक है कोई बात नहीं, ऐसा सबके साथ नहीं है, कुछ मूर्खानंद हमेशा होते हैं। ब्लड रिलेशन का मैंने ऑलरेडी दे भी रखा है, चेक कर सकते हैं, वो तो वहां पे कमेंट्स आएंगे तो उससे पता आपको लग ही जाएगा। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं बेटा अगले पे। मैं किसी को ब्लॉक नहीं करता बेटा, आदमी को अपने निंदक को हमेशा नीरे रखना चाहिए। मुझ में क्या कमी है कैसे पता चलेगा, मैं उसमें कैसे सुधार करूंगा। जब सिर्फ तारीफ तारीफ करने वाले रहेंगे तो कैसे पता चलेगा बेटा, बुराई करने वाले भी तो होने चाहिए। ठीक है, अब बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो चोरी से बैच सेल करते हैं हमारा रिकॉर्डेड वीडियोस का, पकड़े जाते हैं, जिंदगी खराब हो जाती है, पीछे वीडियोस भी डाली थी लेकिन फिर भी हम उन्हें छोड़ देते, चलो कोई बात नहीं, काम तो इलीगल है बेटा, आप इलीगल तरीके से बैचेस को सेल करते हैं, है ना, जबकि खुद तैयारी नहीं करनी, दूसरों को भी भरमाते हैं। चलिए बोर्ड पे ध्यान दीजिएगा बेटा, हमने ये तो निकाल लिया आवर एंड और मिनट एंड का कॉन्सेप्ट बड़ा आसान है, कोई दिक्कत नहीं है बेटा। अब कैसे करेंगे आप लिखिए, टू फाइंड टाइम इंटरवल, समय का अंतराल ज्ञात करना। एंगल अभी नहीं निकालेंगे बेटा, टू फाइंड टाइम इंटरवल, समय का अंतराल ज्ञात करना। टू फाइंड टाइम इंटरवल, समय का अंतराल ज्ञात करना। टू फाइंड टाइम इंटरवल, समय का अंतराल ज्ञात करना। नेक्स्ट है बेटा टू फाइंड टाइम इंटरवल, समय का अंतराल ज्ञात करना। क्या होता है बेटा समय का अंतराल, कैसे बताते हैं भाई समय के अंतराल को? What do you mean by time interval? Questions आते हैं बेटा इससे टाइम इंटरवल से रिलेटेड कि टाइम इंटरवल लगाइए इनके बीच में।
मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, मंडे 11 जून सुबह 9:32 एएम से 12 जून 8:22 पीएम तक कितने घंटे और कितने मिनट का टाइम इंटरवल होता है? ये बच्चों वाले प्रश्न पर आ गया हूं मैं, छठी सातवीं में होते थे प्रश्न। लेकिन कमाल की बात यह है कि आप लोग ही गलती करेंगे, आप अपने कमेंट देख लेना बेटा। शिवम बेटा रिकॉर्डेड सेल नहीं है, बिल्कुल रिकॉर्डेड नहीं है, अपना लाइव चल रहा है। जल्दी बताओ बेटा, देखते कितने जने बताते हैं। और ये काम तो वर्बली होना चाहिए भाई, समझ गए? ये काम क्या होना चाहिए? वर्बली होना चाहिए। जल्दी बताओ बेटा, कौन बताएगा? 11 जून 9:32 एएम से 12 जून 8:22 पीएम तक कितने घंटे और कितने मिनट होंगे? कौन बताएगा भाई? जल्दी बताओ, आंसर नहीं आया। हाँ बेटा, सी सेट भी कवर होता है इन बैचेस में, स्पेशल में। जल्दी बताओ बेटा। 10 घंटे 50 मिनट, 22 घंटे 50 मिनट, वाह मेरे शेरों, 10:50। और देखो ओवर कॉन्फिडेंस हमेशा गलत कराता है। अगर ये क्वेश्चन पेपर में आ जाएगा तो मुझे पता 70% गलत करके आएंगे। 70% लोग गलत करके आते हैं। क्यों भाई? क्या जानकारी नहीं है? आपको जानकारी है, बावजूद उसके आप अलग अलग आंसर दे रहे हैं। 22 घंटे 10 मिनट, 34 घंटे 50 मिनट, 10 घंटे 50 मिनट। आप अपने कमेंट देख लेना बेटा, आप सभी कमेंट दे रहे हैं, आप अपने कमेंट देख लो। कोई 34 घंटे कह रहा है, कोई 10 घंटे कह रहा है, कोई 23 घंटे कह रहा है, कोई 22 घंटे कह रहा है। ऐसा क्यों है भाई? मैं इसलिए भाई आपको चीजें बिल्कुल शून्य से कराता हूं, बिल्कुल बेसिक से। कईयों को लगता है सर टाइम बहुत लगता है, भाई टाइम लगेगा ना, जब बिल्कुल छोटे लेवल से चीजों को उठा के बड़े लेवल पे। इसकी जरूरत कहां पड़ेगी? इसकी जरूरत आपको इनकरेक्ट क्लॉक में पड़ेगी। त्रुटिपूर्वक घड़ी, ऐसी घड़ी जो गलत समय बताती है, तो उसमें करेक्शन करने के लिए हमें टाइम इंटरवल निकालना पड़ेगा। और मैंने तो केवल एक डेढ़ दिन का टाइम इंटरवल दिया है, ये टाइम इंटरवल 10 दिन का, 12 दिन का, एक हफ्ते का देगा। उस समय आप और गलती करेंगे। मैंने तो बिल्कुल बेसिक से शुरू किया बेटा। चलिए देख लेते हैं और आप मैच कर लीजिएगा कि कितनों का आंसर ये सही आया। 11 जून 9:32 एएम से 12 जून 8:22 पीएम तक हमें बताना है कितने घंटे होंगे और कितने मिनट होंगी। आइए एक बार देख लेते हैं। 11 जून 9:32 एएम से 12 जून 8:22। तो एक बात बताओ बेटा, एक बात बताओ, हाँ, 11 जून से देखो एएम से एएम सेम टाइम पे 24 घंटे बाद होता है। आज सुबह 8 बजे, कल सुबह 8 बजे, आज रात 8 बजे, कल रात 8 बजे, सेम टाइम पर एएम से एएम 24 घंटे बाद होता है। एएम का क्या मतलब होता है बेटा? आज रात 12 बजे के बाद आज दोपहर 12 बजे तक एएम रहेगा, आज दोपहर 12 बजे से रात 12 बजे तक वो पीएम रहता है। ये बात आप सभी जानते हैं। तो मैं कहता हूं आज सुबह 8 बजे, आज शाम 8 बजे, तो 12 घंटे। एएम से पीएम सेम टाइम पर 12 घंटे में पलटता है, AM to AM same time पर 24 घंटे में पलटता है, ये बात आप जानते हैं। तो बेटा 11 जून सुबह 9:32 से मुझे बताइए 12 जून सुबह 9:32 तक 24 घंटे हो गए, तो 22 घंटे वाले 10 घंटे वाले तो लौट गए भाई। 11 जून की सुबह 9, आज 11 जून है, सुबह 9:32 है, कल 12 जून सुबह 9:32, 24 घंटे होंगे ही होंगे। और उसके बाद मैंने आपको दिया पीएम, मैंने आपको दिया पीएम, आपने नोट ही नहीं किया, मैंने आपको दिया पीएम। तो अगर मैं 12 जून रात 8:32 की बात कर रहा हूं, रात 8:32 पीएम, तो बेटा सुबह 9:32 से रात 9:32 12 घंटे में हो जाता, अब ये 11 घंटे में हो जाएगा। अब ये कितने घंटे में हो जाएगा? 11 घंटे में। मैंने राउंड ऑफ ले लिया बेटा, ध्यान से देखिएगा, तरीका भी यही है कि आप चीजों को राउंड ऑफ ले लें, क्योंकि आपको कैलकुलेट करना है वर्बली। तो मैंने कहा 11 जून सुबह 9:32 से 12 जून सुबह 9:32 तक 24 घंटे हो जाते हैं। 12 जून 9:32 से 12 जून 8:32 तक कितने घंटे हो जाते हैं बेटा? 11 घंटे हो जाते हैं। तो ये टोटल हो गया 24 और 11 कितने घंटे हो गए बेटा? 24 और 11 33 घंटे तो हो चुके हैं। लेकिन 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 अभी 35 कह रहे हैं, अभी 33 कह रहे हैं। आंसर दे दो चलो, फिर आप शानपत्ती करेंगे सर हमारा आंसर ये था, हमारा आंसर ये था। कौन बताएगा बेटा, जल्दी बताओ। 35 घंटे तो ये हो गए, 35 घंटे। अपना आंसर कमेंट में बता दो, <clears throat> जल्दी बताओ बेटा, आंसर कमेंट कर दो, फिर आप कहोगे सर मैंने ये बताया था, मैंने ये बताया था। 35 घंटे 50 मिनट, 34 घंटे 50 मिनट, 35 घंटे 10 मिनट। अरे भाई अभी भी नहीं समझ में आया, आधे से ज्यादा प्रश्न मैंने करा दिया। बेटा हमें 35 घंटे हो गए, 24 और 11 कितने हो गए? 35। लेकिन हमने ज्यादा ले लिया, हमें लेना था वो 8:28 तक लेना था। कहां तक लेना था बेटा? 22 तक। तो हमने 10 मिनट ज्यादा ले लिए। तो 35 घंटे में आप 10 मिनट कम कर दो, तो 35 घंटे में आप 10 मिनट कम कर दोगे तो टाइम आएगा 34 घंटे।
और कितने मिनट? 50 मिनट। तो जिन बच्चों ने 34 घंटे 50 मिनट कहा था वो एकदम सही थे। 34 घंटे 50 मिनट कहने वाले एकदम सही थे, शेष सारे गलत थे। अब बताओ आपका क्या करें, जब बेसिक सी बात भी आपको क्लियर नहीं है और आप सपने देखते हैं कि सर हमारा क्लॉक सेगमेंट बिल्कुल मजबूत हो जाए, नहीं हो सकता बेटा, क्योंकि जब बेसिक ही गलत है, आप फर्क ही नहीं कर रहे। कुछ तो 10 घंटे कह रहे थे महाराज, कुछ 22 घंटे कह रहे थे, 24, मतलब घंटे भी नहीं निकाल पाए तो मिनट तक तो आप कहां पहुंचेंगे। अच्छा कोई बात नहीं, गलत करना कोई बड़ी बात नहीं होती, लेकिन सवाल यह है कि गलती का आपको एहसास हुआ या नहीं हुआ। आपको कम से कम यह एहसास हो जाना चाहिए कि सर क्या गलती थी और हमने इसको सही कर लिया है, कि सर गलत ये था, अब हमने इसमें करेक्शन कर लिया है। बताइए बेटा, एहसास हो गया आपको, करेक्शन कर लिया आपने, सही है मेरा सर, हमारा सही है, सही है, सही है। अब तो सभी बोल देंगे सही है, लेकिन टाइम इंटरवल में बेटा गलतियां करते हैं। फीस ट्रिपल नाइन है बेटा, 999। तो चलिए अब देखते हैं, अब देखते हैं कितने जने करते हैं। चलो 26 फरवरी 2020 सुबह 9:38 से, सुबह 9:38 से आपको बताना है 3 मार्च 2020, और वो आपको बताना है 3:40 पीएम तक। भाई जिसने ये बता दिया तो उसका REASONING, उसका दिमाग ठीक है, भगवान ने उसको बढ़िया दिमाग दिया है। ट्रेन लेट के क्वेश्चंस आते बेटा मैथ्स में करा दिए जाएंगे, जो यहाँ पे टू द पॉइंट बातें होंगी क्लॉक की, हम वो स्टडी करेंगे। भाई जिन्होंने इस क्वेश्चन का आंसर सही दे दिया, मैं मान जाऊंगा कि भाई आपने अपनी बुद्धि का सही इस्तेमाल किया है। कोई बात नहीं विकास बेटा, हमारा गलत है तेरा सही है, तू खुश रहे बस, तू मौज ले। पिछले वाले क्वेश्चन में कह रहे हैं जी आपका आंसर गलत है, 35 घंटे 10 मिनट होगा। तो बता दो इन मूर्खों को, 9:32 से 9:32 24 घंटे और 9:32 से 8:32 हो गए 11 घंटे, दोनों को हमने जोड़ लिया, 35 में से 10 मिनट 34 घंटे 50 मिनट। बताओ बेटा इसका आंसर कौन बताएगा? 57 घंटे 7 मिनट अमित मीणा ने आंसर दिया, मात्र 57 घंटे नहीं 60 मिनट कह रहा है केवल, 150 घंटे 2 मिनट। और बताओ बेटा, जल्दी बताओ बेटा, शाबाश।
अब लटक गए ना बेटा, अब आंसर देने में आपको टाइम लग गया है, अब आंसर देने में टाइम लग गया। क्यों हुआ भाई ऐसा? वर्बली क्यों नहीं बता पा रहे हैं ऐसे? देखो दिन कैलकुलेट करोगे, सबसे पहली बात, सबसे पहली बात तो 29 फरवरी आएगी आएगी। 29 फरवरी आएगी नहीं आएगी बेटा? 29 फरवरी आएगी, क्योंकि 2020 एक लीप वर्ष है। तो 26 फरवरी के बाद 27 फरवरी, 28 फरवरी, 29 फरवरी, फिर 1 मार्च, फिर 2 मार्च और फिर 3 मार्च। तो जिन लोगों ने ये सीक्वेंस नहीं किया उन लोगों ने गलत कर दिया। हालांकि मुझे खुशी है कि कुछ आंसर सही भी हैं। 3:40 पर करना है तो 26 फरवरी 2020 और हमें निकालना है 3 मार्च 3:40 पे, यही निकालना है ना बेटा, <clears throat> 3 मार्च 3:40 पे। तो देखो हम सॉल्व करते हैं इसे। ये तो बेटा हाथों पे कैलकुलेशन हो जाती है। आप 26 फरवरी से शुरू करेंगे तो 26 फरवरी से 27, 28, 29, 1, 2, 3, 3 मार्च की सुबह तक पहुंचेंगे। और same time to same time चलने दो, कोई दिक्कत नहीं है। सुबह 9:38 से चलने दो और सुबह यहां भी 9:38 से चलने दो, तो आपको पता है कि ये 24-24 घंटे के कितने सेशन हो जाएंगे। ये 24-24 घंटे के, ये देखो ना बेटा, 26 के बाद 27, 28, 29, 1, 2, 3, तो ये 6 सेशन हो जाएंगे। तो 24 गुना 6 144 घंटे हो चुके हैं। और उसके बाद हमें जाना है 3 मार्च को। टाइम क्या लेना बेटा, 3:40। तो ये एएम है बेटा, और अगर हम 3:40 पीएम पर जाएंगे तो हमारे पास हो गए 10, 11, 12, 1, 2, 3, यानी हमारे पास 6 घंटे 2 मिनट और हो गए। तो 144 में 6 घंटे 2 मिनट जोड़ दो तो 150 घंटे और 2 मिनट। और बहुत बच्चों ने ये सही आंसर भी दिया था, लेकिन जो गलत दे रहे हैं ना बेटा उनके लिए चिंताजनक है। तो ये हम टाइम इंटरवल कैलकुलेट कर रहे हैं कि समय के अंतराल को कैसे कैलकुलेट किया जाएगा, समय के अंतराल को कैसे कैलकुलेट किया जाएगा, इसी आधार पर समय का अंतराल कैलकुलेट होगा। 150 घंटे 2 मिनट। तो लीप ईयर क्यों नहीं लिया था भाई? लीप ईयर लेना पड़ेगा ना, नहीं तो आंसर ही गलत हो जाएगा। और आंसर गलत हो गया तो बेटा फायदा क्या है? ये तो आपके ऊपर है, आपको लेना पड़ेगा लीप ईयर, कोई बताने नहीं आएगा कि ये लीप ईयर है। और आप यूं भी नहीं कह सकते कि सर मुझे लीप और ऑर्डिनरी का फर्क नहीं पता। फर्क बेटा आप बच्चे नहीं हैं, आपको लीप और ऑर्डिनरी का फर्क बड़े अच्छे से पता है।
समझ गए बेटा? कोई दिक्कत नहीं है, चलो गलतियां हो जाती हैं, लेकिन गलती में सुधार कर लें तो बेहतर होता है, गलती में सुधार करें तो बेहतर होता है। एक प्रश्न और देता हूं बेटा मैं, एक प्रश्न मैं आपको अभी और दे रहा हूं। जैसे अभी का टाइम ले लेते हैं, शनिवार आठ मई, आठ मई, और टाइम है हमारे पास अभी दस पैंतालीस, दस पैंतालीस ए एम है। अगर मैं इसमें, अगर मैं इसमें दो सौ दस घंटे और पचपन मिनट जोड़ दूं तो क्या आएगा? कौन सी तारीख आएगी और कौन सा टाइम आएगा, ये भी बता दो बेटा। पहले तो बेसिक क्लियर कर लो ना क्लॉक के, कल से तो प्रॉपर चैप्टर शुरू हो ही जाएगा। समझ गए बेटा? जल्दी बताओ बेटा, शाबाश। कौन बताएगा बेटा? ये तो जानकारी आपको ऑलरेडी होनी चाहिए, है ना बेटा? और जिनको अभी भी डाउट रह जाए ना तो क्या करना बेटा, एक बार और देख लेना वीडियो को। लीप और ऑर्डिनरी बता दो फिरोज, कैलेंडर में बताएंगे। जो चार से डिवाइड होता है वो लीप ईयर है। जैसे दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस चार से डिवाइड हो रहा है तो लीप ईयर है, और दो हज़ार इक्कीस चार से डिवाइड नहीं होगा तो ऑर्डिनरी ईयर है। तो लीप और ऑर्डिनरी का फर्क आपको पता है। जल्दी बताओ बेटा। ग्यारह मई कह रहा है कोई, सोलह मई कह रहा है, ठीक है, लेकिन कौन सी तारीख है और कौन सा टाइम है? मैंने जोड़ना है दो सौ दस घंटे पचपन मिनट, इसमें दो सौ दस घंटे पचपन मिनट जोड़ेंगे तो क्या आएगा? आओ बेटा चौबीस चौबीस घंटे के सेशन लगा लो, कोई दिक्कत थोड़ी है इसमें, आसान सी चीज है, घबराने वाली कोनो बात नहीं। हम बात कर रहे हैं आठ मई की, और आठ मई की सुबह में हम बात कर रहे हैं दस पैंतालीस ए एम, ए एम होता है सुबह, और इसमें हमें जोड़ना है कितने घंटे? दो सौ दस घंटे और पचपन मिनट। अच्छा चौबीस चौबीस घंटे के सेशन, चौबीस दूनी अड़तालीस, कितने सेशन लगेंगे बेटा? चौबीस चौबीस घंटे के, जो सोलह और सत्रह मई पे फंस गए बेटा आप तो आके, क्यों भाई? सोलह और सत्रह मई पर फंसे हुए हैं, कोई पंद्रह भी कह रहा है, वाह।
पूरे सेशन लगा दो बेटा। देखो अगर हम 24-24 घंटे के 8 सेशन लगाएं तो 24 अट्ठे एक सौ बानवे घंटे गुजर जाएंगे। 8 सेशन का मतलब क्या है? 8 मई, 8 मई से 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16। हाँ या ना में जवाब दो बेटा। 24 गुना 8 एक सौ बानवे घंटे हो जाएंगे। तो 8 मई में 8 दिन का सेशन और जोड़ दो तो 16 मई पर पहुंच जाओगे आप, और 16 मई आप सुबह 10:45 पर पहुंच जाएंगे, आप सुबह 10:45 पर पहुंच जाएंगे। अगर मैं इसमें 12 घंटे और जोड़ दूं, अगर मैं इसमें 12 घंटे और जोड़ दूं, 12 घंटे, क्योंकि एक सौ बानवे और 12, तो एक सौ बानवे और 10, तो 12 घंटे पहुंच के आप 16 मई पर ही पहुंचेंगे, लेकिन 16 मई रात 10:45 पर पहुंच जाएंगे, रात 10:45 पर पहुंच जाएंगे बेटा। पीएम हो जाएगा ये। हाँ या ना में जवाब दो बेटा, कहां पहुंच जाओगे पीएम? यहां तक आपको क्लियर है? 8 मई सुबह 10:45 में 24-24 घंटे के हमने 8 सेशन जोड़ दिए तो एक सौ बानवे घंटे हो गए, तो हम पहुंच गए 8 और 8 16 मई सुबह 10:45। और 16 मई सुबह 10:45 में अगर मैंने 12 घंटे जोड़ दिए तो 16 मई रात 10:45 पर हम पहुंच गए। यानी एक सौ बानवे घंटे ये जोड़ चुके हैं, 12 घंटे ये जोड़ चुके हैं, 204 घंटे। हम 204 घंटे जोड़ चुके हैं बेटा, 204 घंटे। इसको पूरा एक घंटा मान लो ना, एक 5 मिनट बाद में कैंसिल कर देना, इसको पूरा एक घंटा मान लो, इसको पूरा एक घंटा मान लो तो 211 घंटे हो गए। 211 घंटों में से हम 204 घंटे जोड़ चुके हैं, अभी 7 घंटे जोड़ने और बाकी हैं। बाद में 10 मिनट कम, 5 मिनट कम कर देना। अगर इसमें हम 7 घंटे और जोड़ दें तो 10:45 के बाद दिन बदलेगा तो दिन 17 मई आएगा, क्योंकि रात 12 बजे के बाद दिन पलट जाएगा। 16 वाले तो खत्म हो गए सारे, 16 जो कह रहे थे ना बेटा, ये जो 16 वाले लाइन से बोल रहे थे, तो वो तो हो गए खत्म, वो तो हो गए बेटा खत्म। ठीक है, हमने क्या किया बेटा, सबसे पहले हमने आठ, 8 मई सुबह 10:45 से 9 मई, 10 मई, 11 मई, 12 मई, 13 मई, 14 मई, 15 और 16 मई। 16 मई सुबह हम 10:45 पर पहुंच गए हैं। 24 गुना 8 होता है एक सौ बानवे, तो एक सौ बानवे घंटे, तो 16 मई सुबह 10:45 पर पहुंच गए। फिर मैंने 12 घंटे और जोड़ दिए तो मैं 16 मई रात 10:45 पर पहुंच गया। मैंने कहा एक सौ बानवे और 12 होते हैं 204 घंटे, इसको मैं पूरा एक घंटा मान लूं तो 211 घंटे हो गए। 7 घंटे मुझे और जोड़ने पड़ेंगे। 10:45 से 11:45, 12:45, 1:45, 2:45, 3:45, 4:45 और 5:45, तो मैं पहुंचूंगा 5:45 ए एम पर, और मुझे कम करनी होंगी 5 मिनट। तो मैं 5 मिनट अगर कम कर दूंगा, तो 5 मिनट अगर कम कर दूंगा तो आंसर आएगा 5:40 ए एम। ये कितनों का आंसर था बेटा? 5:40 ए एम, 5:40 ए एम, 5:40 ए एम।
तो 17 मई 5:40 एम कहने वाले एकदम सही थे, जो 17 मई सुबह 5:40 कह रहे थे वो एकदम सही थे। तो ये था बेटा टाइम इंटरवल। तो 16 वाले गलत। क्या गुरुजी 10:45 को डायरेक्ट नहीं जोड़ेंगे? जोड़ तो डायरेक्ट सकते हैं बेटा, जब आपने यहां किया तो मैंने तो बेटा आपको स्टेप बाय स्टेप सिखा दिया कि एक एक स्टेप को लेते हुए आप ऐसे कर सकते थे। फिर से बता दूं एक बार, आखिरी बार बता रहा हूं। ये देखो बेटा 8 मई सुबह 10:45 में 24-24 घंटे के 8 सेशन लगा दिए, एक सौ बानवे घंटे हो गए, 8 और 8 हो गया 16 मई। फिर 16 मई हम सुबह 10:45 पर पहुंच गए। अगर मैंने इसमें 12 घंटे और जोड़ दिए तो हम 10:45 में ही पहुंचेंगे, लेकिन सुबह की बजाय रात पर पहुंचेंगे। मैंने बताया था सेम टाइम पर एएम से पीएम 12 घंटे बाद होता है। तो ये 16 मई और ये 16 मई, तो 10:45। अभी 7 घंटे और अपने को जोड़ने बाकी हैं, तो 10 में 7 जोड़ो, 10 और 7 17 होता है, 17 का मतलब 5 होता है। 10 और 7 17, 17 का मतलब क्या होता है 5। 10 और 7 17, 17 का मतलब 5 होता है। तो यहाँ पे मैंने 5, 40, 45 में से 5 मिनट। आप चाहते तो 24-24 घंटे के 9 सेशन लगा सकते थे। तो जब आप 24-24 घंटे के 9 सेशन लगाते तो 216 घंटे हो जाते बेटा। फिर आपको पीछे आना पड़ता, फिर आपको माइनस करना पड़ता। माइनस करना हमेशा आपके लिए गड़बड़ क्रिएट करता है, खासकर कैलेंडर और क्लॉक वाले क्वेश्चन में। उल्टा चलना, नेगेटिव चलना, पीछे चलना गड़बड़ का कारण होता है। तो इसलिए बेहतर यही है बेटा कि आगे बढ़ें, पीछे ना जाएं। ये समझ में आ गया बेटा? क्लियर हो गया? यस या नो? क्लियर है? तो ये आपका आंसर होगा। तो हमारा आंसर आया, हम पहुंच जाएंगे 17 मई सुबह 5:40 एम। तो कल हम एंगल निकालने की शुरुआत करेंगे। कल इन द सेंस मंडे की क्लास में हम एंगल निकालने की शुरुआत करेंगे। ये मैंने केवल आपको बेसिक कराया है कि आपका जो बेसिक है वो क्या है क्लॉक से रिलेटेड। समझ गए बेटा? ये बेस आपने सीखा है क्लॉक से रिलेटेड, बाकी तो आगे जो चीजें हैं वो और आसान हो जाएंगी, इतना आपको समझ आना चाहिए। ठीक है बेटा, खाओ खाना, मैं तो खा पी के आया हूं, कुछ भी मुश्किल नहीं था बेटा, कहाँ मुश्किल था, आसान था। और जिनको आज की क्लास में थोड़ी सी दिक्कत हुई बेटा, एक बार फास्ट फॉरवर्ड करके 1.5 गुना 2 गुना स्पीड पे, क्योंकि मैं तो स्लो करा रहा हूं, तो आप परफेक्टली उसका रिवीजन कर सकते हैं। चलिए, आप सभी का बेटा बहुत बहुत शुक्रिया। आज पहली क्लास थी, संडे को क्लास नहीं होगा बेटा, मंडे टू फ्राइडे क्लास होती है, बस इसलिए मैंने आज क्लास की शुरुआत की है, नहीं तो फ्राइडे सैटरडे था, आज लेने की आवश्यकता नहीं थी, लेकिन ले ली मैंने क्लास, नया बैच की शुरुआत थी। ठीक है बेटा, मंडे से हम वापस आ जाएंगे और आगे कंटिन्यू करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। स्वस्थ रहिए भाई, खुश रहिए, पढ़ते रहिए, घर में रहिए, और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का लाभ उठाते रहिए। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया बेटा। वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत। और हाँ, पेमेंट आप मंडे या ट्यूसडे तक कर सकते हैं। जो भी बैच हमारा है उसकी पेमेंट आप मंडे ट्यूसडे तक कर सकते हैं। लिंक हमने बेटा ये ओपन कर दिया था और ये लिंक ओपन है, चल रहा है, तो पेमेंट ये जो बैच है, और बार बार मत पूछिएगा कि सर सी सेट के बारे में बताएंगे, सब कुछ बता दिया ना बेटा। जब SSC भी आ गया, बैंकिंग भी आ गया, रेलवे आ गया, सी सेट आ गया, स्टेट आ गया, एक ईयर की वैलिडिटी, साथ में वीओडी बैच भी आपको दिए जा रहे हैं। और क्या चाहिए भाई, साथ में वीओडी। और जैसे लिखा है बेसिक टू आई, तो हमने तो भाई बिल्कुल बेसिक से शुरू किया, जीरो से शुरू किया है। ये टाइम इंटरवल आपको बचपन में सिखाया जाता है, मैथ्स पढ़ा होगा ना एनसीईआरटी का, तो जब समय देखना आ गया तो छठी क्लास में टाइम इंटरवल निकालने पर एक्सरसाइज दे रखी है, नहीं लगी तो जाके चेक कर लीजिएगा। तो हमने तो बिल्कुल बेसिक से बस टाइम बताना नहीं सिखाया कि टाइम देखो ऐसे निकालते हैं, टाइम चेक करो, और टाइम आप सभी को देखना आता है, बस टाइम आता है तो क्लॉक चैप्टर आता है। इसी को आगे हम कंटिन्यू करेंगे। वंदे मातरम, जय हिंद।